नमस्कार साथियों। तो साथियों आज हमारी क्लास है करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यूज की October से दिसंबर, क्योंकि एसएससी का जो भी एग्जाम है बच्चों वहाँ पूछ लिया जाता है पिछले छह महीने का। देखो लास्ट सिक्स मंथ का बहुत उन्हें क्या चाहिए, बहुत ज्यादा डीप स्टडी चाहिए। उससे छह महीने की थोड़ी सी कम इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो रह जाते हैं, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं वो, वो पूछ लेते हैं, और उससे भी पहले छह महीने के वो बहुत जरूरी सवाल पूछ लेते हैं। इसलिए ये जो है एक क्लास आज हम करने वाले हैं कब की, ये जो 2021 का October से दिसंबर के बहुत इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है बच्चों, केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चलो तो आ, मैंने इसे मंथ वाइज ही रख लिया है, है ना, जो थोड़ा एक आइडिया भी रहे, ज्यादा से ज्यादा एक घंटे के आसपास की क्लास होगी बच्चों। अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान ने कितने साल तक के बच्चों में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाली एक किट विकसित की है बच्चों? कोविड के दौरान अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान जो A I I A All India Institute of Ayurveda है, उसने किट विकसित की बच्चों। वो कितने साल तक के बच्चों में, तो वो 16 साल तक के बच्चों में क्या बढ़ाती है बच्चों, वो बढ़ाती है इम्यूनिटी पावर, ठीक है। उसका नाम रखा गया बाल रक्षा किट। क्या? बाल रक्षा किट। किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने भारत में क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम लॉन्च किया है? क्रिएटर बच्चों जो क्रिएट करता हो कुछ, है ना, जो कुछ कंटेंट बनाता हो, उनको सिखाने के लिए किस तरह बेहतर कंटेंट बना सकते हैं, तो एक क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम लॉन्च किया। जल्दी बताओ, फेसबुक ने या इंस्टाग्राम ने? फेसबुक ने किया है बच्चों। किसने किया है? <laughs> फेसबुक ने सबसे बड़ा क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम लॉन्च किया है बच्चों, ठीक है, जिससे कि उन्हें बेहतर ढंग से बताया जा सके कि किस तरह से वह चीजें आपको क्रिएट करनी है। चलो, हाल ही में नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभंकर, तो नमामि गंगे कार्यक्रम जो है गंगा को साफ करने का जो कार्यक्रम है उसका शुभंकर किसे बच्चों? चाचा चौधरी को बनाया गया। किसको? चाचा चौधरी को बच्चों बनाया गया। एक जिला एक उत्पाद यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट एक योजना है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, उसकी ब्रांड एम्बेसडर ये कहां की योजना है बच्चों? उत्तर प्रदेश की योजना है। कहां की? उत्तर प्रदेश की योजना है। हर डिस्ट्रिक्ट में एक प्रोडक्ट को बढ़ावा देने वाली योजना है बच्चों। और इसका जो रखा गया है क्या, इसका जो बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर, वो कंगना रनौत को। किसको? कंगना रनौत को बनाया गया बच्चों। बच्चों पहली बार परमाणु पनडुब्बी से लॉन्च किया एक घातक जिरकॉन मिसाइल।
जिरकॉन जो मिसाइल है वो लॉन्च किया पहली बार पनडुब्बी से। और ये जिरकॉन कौन से देश का है? क्या ये रूस का है? बिल्कुल बच्चों, जिरकॉन रूस का है। अगर आपसे पूछा जाए बच्चों जिरकॉन मिसाइल तो वो रूस का। अगर हुआसोंग, हुआसोंग के साथ कोई भी नंबर भी जुड़ा हो पांच, आठ, दस, तो वो होता है नॉर्थ कोरिया का। हुआसोंग कौन सा होता है बच्चों? नॉर्थ कोरिया का, ठीक है, ध्यान रखना है। हुआसोंग मिसाइल होता है नॉर्थ कोरिया का। किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में फुमियो किशिदा ने पदभार ग्रहण किया? देखो बच्चों, फुमियो किशिदा आपको पता है, हम पढ़ रहे हैं कब की, ये तब की पढ़ रहे हैं पुरानी, ठीक है। चलो, तो फुमियो किशिदा है वो कहाँ के प्रधानमंत्री बच्चों? वो जापान के, ठीक है, कहाँ के? जापान के प्रधानमंत्री। बहुत बढ़िया, जापान के प्रधानमंत्री। इनसे पहले थे योशिहिदे सुगा, अब आपसे नहीं पूछेगा, अब आपको बस बताना है वर्तमान में जापान के प्रधानमंत्री कौन है? फुमियो किशिदा है बच्चों। ऑस्ट्रेलिया में शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर, पहली भारतीय महिला क्रिकेटर जिसने ऑस्ट्रेलिया में बच्चों सेंचुरी बनाई, उनका नाम क्या है? उनका नाम जल्दी बताओ, हरमनप्रीत कौर या स्मृति मंधाना? हरमनप्रीत कौर या स्मृति मंधाना? स्मृति मंधाना है बच्चों। कौन है? स्मृति मंधाना उनका नाम है बच्चों, ठीक है। पहला उन्होंने क्या किया? पिंक बॉल से खेले जाने वाले टेस्ट में शतक बनाने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर भी बनी और ऑस्ट्रेलिया में शतक बनाने वाली पहली भारतीय भी। यानी देखो जो डे नाइट टेस्ट होता है ना, वो कौन सी बॉल से खेला जाता है? पिंक बॉल से। वैसे टेस्ट मैच दिन दिन के होते हैं, जो पांच दिन का मैच होता है ना, वो पहले दिन दिन के ही खेले जाते थे, अब वो डे नाइट भी खेले जाने लगे हैं। तो जब डे नाइट खेला जाता है तो पिंक बॉल का यूज होता है ना, और पिंक बॉल जो है बच्चों, उस ऐसे मैच में जो पिंक बॉल से खेला गया उसमें शतक बनाने वाली पहली भी कौन है? यही है स्मृति मंधाना। बहुत महत्वपूर्ण है। एड्यूर और कुटियट्टूर बच्चों, एड्यूर क्या है? मिर्च है। एड्यूर मिर्च बच्चों, कुटियट्टूर आम है। ये दोनों ही कहां के हैं बच्चों, किस राज्य से संबंधित हैं? क्योंकि इन्हें जीआई टैग मिला था। क्या मिला था बच्चों? इन्हें जीआई टैग मिला था बच्चों, ठीक है। तो इन्हें जीआई टैग मिला है, दोनों ही केरल के हैं। कहां के बच्चों? केरल के। आपसे पूछा जाएगा एड्यूर मिर्च कहां की है? केरल की है। कुटियट्टूर आम का कहां का है बच्चों? केरल का है। क्यों फेमस है? क्योंकि इन्हें जीआई टैग मिला है। और एड्यूर क्या है जिसे जीआई टैग मिला है? मिर्च है। कुटियट्टूर क्या है जिसे जीआई टैग मिला है? वो क्या है बच्चों? आम है, ठीक है। चलो, डूरंड कप पिछले साल का जो हुआ है ना, इस साल का डूरंड कप हमने पढ़ा है, आगे भी पढ़ेंगे दोबारा। पिछले साल जो डूरंड कप बच्चों हुआ था वो एफसी गोवा ने जीता था। किसने? एफसी गोवा ने। क्या मुझे कोई बता सकता है 2022 का किसने जीता है? क्या मुझे बता सकता है 2022 का किसने जीता है? पिछले साल विजेता था एफसी गोवा, इस बार किसने जीता है? जल्दी बताओ। एफसी का मतलब है फुटबॉल क्लब।
एफसी ये जो है इससे पहले लगा हुआ है फुटबॉल क्लब बच्चों। इस बार जीता है बंगलुरु ने। बिल्कुल, बंगलुरु फुटबॉल क्लब ने। किसने जीता है बच्चों? बंगलुरु फुटबॉल क्लब ने इस बार जीता है। पिछले बार मोहम्मडन स्पोर्टिंग को हराया था, ठीक है? चलो, बहुत अच्छा बहुत अच्छा बच्चों, बेंगलुरु, याद है आप लोगों को ना? याद है, बहुत अच्छे। हाल ही में खबरों में रहे सेज और सेकर्ड पोर्टल जनसंख्या के किस वर्ग से जुड़े हैं बच्चों? तो देखो, वृद्ध लोग जो हैं, वृद्ध, सेज का मतलब क्या है? देखो ये किसके हैं बच्चों? वृद्ध लोगों से। और वृद्ध लोगों से जुड़े हुए हैं इसलिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के हैं ये। किसके? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, ministry of social justice and empowerment के हैं बच्चों ये। और ये दो पोर्टल हैं, सेज की फुल फॉर्म है senior care ageing growth engine. Senior लोगों की केयर से संबंधित है तो अपने आप ही क्या हो जाएगा? वृद्धों से संबंधित हो गया बच्चों। और सेकंड का है senior able citizens for reemployment in dignity, यानी ऐसे लोग जो रिटायर्ड वगैरह हो गए हैं, अगर वो काम करने के इच्छुक हैं और काम करने लायक हैं तो उन्हें फिर से एम्प्लॉयमेंट दिलवाया जाएगा बच्चों, फिर से, ठीक है। तो ये संबंधित हो गया वृद्ध जन से। तो इसका ऊपर वाले का तो है सीनियर लोगों की केयर करना है ना, सीनियर लोगों की केयर करना है ना, और दूसरे में निजी क्षेत्र में यानी प्राइवेट सेक्टर में उन्हें फिर से नौकरी दिलवाना बच्चों, ठीक है। निम्न में से किस राज्य में व्यापक व्यापक रूप से उत्पादित किए जाने वाले चावल की एक खास किस्म वड़ा कोलम को जीआई टैग मिला है बच्चों? वड़ा कोलम कहां का है? जल्दी से बताओ। वड़ा कोलम को जीआई टैग मिला, जैसे एड्यूर मिर्च को मिला बच्चों, जैसे जीआई टैग मिला एड्यूर मिर्च को, कुटियट्टूर आम को, दोनों कहां के हैं बच्चों? वो दोनों ही कहां के हैं? केरल के। ऐसे ही वड़ा कोलम को मिला, ये महाराष्ट्र का है। कहां का है बच्चों? महाराष्ट्र में जो पालघर जिला है उसमें मिलता है बच्चों ये वड़ा कोलम। कहां मिलता है? पालघर में। जिम कार्बेट का नाम बदलकर क्या करने का प्रस्ताव है बच्चों? तो यह है Ramganga national park. Jim Corbett का नया नाम रामगंगा नेशनल पार्क। सफेद प्याज, प्याज जो है, सफेद प्याज को भी मिला बच्चों जीआई टैग, ठीक है, इसे भी जीआई टैग मिला। और ये कहां की है? ये भी महाराष्ट्र की है। ये भी कहां की है बच्चों? महाराष्ट्र की। तो चार चीजें हो गई, एड्यूर मिर्च, कुटियट्टूर आम, दोनों केरल के। कहां के बच्चों? केरल के। एड्यूर मिर्च, कुटियट्टूर आम। और तीसरे नंबर पे वड़ाकोल, वड़ाकोल चालम बच्चों चावल है ना, वड़ा नाम क्या है उसका पूरा, मैं नाम ही भूल गया।
वाड़ा कोलम है ना, वाड़ा कोलम, हाँ ठीक है, वाड़ा कोलम चावल है बच्चों। और अगला नंबर क्या है? चौथा नंबर, चौथा नंबर है ये सफेद प्याज, ठीक है। ये अलीपुर डिस्ट्रिक्ट है ना, ये अलीपुर डिस्ट्रिक्ट है, अलीपुर जो है, अलीपुर जो जगह है वहां बच्चों, ये अलीपुर जगह में, चलो अलीपुर जगह है, डिस्ट्रिक्ट नहीं है। केंद्र सरकार ने हाल ही में अगले पांच वर्षों में कुल 4445 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ कितने mega integrated textile region and apparel park, ये फुल फॉर्म है, कई बार आपसे पूछी जाएगी, बस मित्रा पार्क याद रखना है। मित्रा पार्कों का मतलब किससे संबंधित है बच्चों? कपड़ा उद्योग से संबंधित है। कपड़ा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए मित्रा पार्क जो है लॉन्च किए जा रहे हैं। कितने कितने बच्चों? क्या सात? बिल्कुल सात मित्रा पार्क है ना। और मित्रा पार्क जो है उसकी फुल फॉर्म क्या है बच्चों? Mega integrated textile region and apparel park, ठीक है। चलो, किस राज्य सरकार ने भारत का पहला e fish market app fish वाले लॉन्च किया है? ई फिश मार्केट ऐप यानी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से कंप्यूटर का यूज करके जो मछली है उसका व्यापार हो सकता है बच्चों, ठीक है, ये मछली का व्यापार हो सकता है। तो बच्चों आपको देखना है, ये पंजाब है, असम है, तमिलनाडु है, झारखंड है। बिल्कुल सही है बच्चों, जो असम कह रहे हैं ना बच्चे वो बिल्कुल ठीक है भाई। मछली पालकों के लिए फिश वाले ऐप, फिश वाले ऐप, ये पहला फिश मार्केट है, ई ई फिश मार्केट, ठीक है बच्चों, यानी कि जो कंप, जो किस पे बच्चों चलेगा, जो इंटरनेट के माध्यम से ऑनलाइन चलेगा। तो ये असम का है फिश वाले, कहां का? असम का। हिंदी और गुजराती की 300 फिल्मों में भाई काम किया और रावण का किरदार निभाया। उनका निधन हुआ था पिछले साल और उनका नाम क्या है? अरविंद त्रिवेदी नाम है। क्या नाम है बच्चों? अरविंद त्रिवेदी उनका नाम है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में 400 छक्के मारने वाले भारत के पहले खिलाड़ी और दुनिया के सातवें बल्लेबाज। टी ट्वेंटी में 400 छक्कों का रिकॉर्ड बनाने वाले बच्चों वो है रोहित शर्मा। कौन है? रोहित शर्मा। बच्चों मिहिदाना है एक व्यंजन। क्या है मिहिदाना? खाने का चीज है बच्चों, व्यंजन है। क्या है ये? ये डिश है बच्चों एक, है ना, मिहिदाना एक डिश है खाने की। तो इसको बच्चों, इसको क्या मिला है? जीआई टैग मिला है। ये किस राज्य से संबंधित है? तो मिहिदाना है पश्चिम बंगाल का। कहां का? पश्चिम बंगाल का है मिहिदाना बच्चों। भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब? 8 अक्टूबर को बच्चों। स्वामित्व योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा लागू की गई है बच्चों? स्वामित्व योजना बहुत महत्वपूर्ण है, ये जल्दी बताओ। क्या पंचायती राज? बिल्कुल पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा ये क्या की गई है बच्चों? लागू की गई है। स्वामित्व की फुल फॉर्म देख लो, सर्वे ऑफ विलेज आबादी and mapping with Improvised technology in village areas. देखो, गाँव में क्या होता है बच्चों? गाँव में जो आबादी की ज़मीन है ना, आबादी का मतलब जो रहने के लिए ज़मीन बनी हुई है, उनके कागज़ ज़्यादातर लोगों के पास नहीं है। तो जब कभी उन्हें ज़रूरत भी पड़ती है ना ट्रांसफ़र की, खरीदने की, बेचने की, वो काम हो नहीं पाता बच्चों, ठीक है? तो भूमि की मैपिंग करके ग्रामीण आबादी वाले क्षेत्रों में जो संपत्ति किसकी है, उसे उसका मालिकाना हक देना, उसे बताना कि भाई आपकी है ये ये वाला है स्वामित्व योजना, ठीक है? ये वाला क्या है बच्चों? स्वामित्व योजना है, ठीक है? चलो, विश्व चैंपियनशिप में <laughs> रजत पदक जीतने वाली देश की पहली महिला पहलवान कौन है? जल्दी बताओ। क्या बच्चों अंशु मलिक हैं? क्या अंशु मलिक हैं? वर्ल्ड चैंपियनशिप में क्या रजत पदक जीतने वाली, वर्ल्ड चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीतने वाली देश की पहली महिला पहलवान है अंशु मलिक बच्चों, ठीक है? चलो, गुरु घासीदास को दिया गया था किसका? टाइगर टाइगर रिजर्व का बच्चों क्या दिया गया था? टैग दिया गया था। टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था गुरु घासीदास का। गुरु घासीदास जो राष्ट्रीय उद्यान है उसको, तो वो कहाँ पे है बच्चों? वो छत्तीसगढ़ में है। कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में है। पूर्वोत्तर के लिए खाद्य तेल ऑयल पाम पर राष्ट्रीय मिशन पर व्यापार शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? देखो बच्चों, खाने के तेल के मामले में हम आत्मनिर्भर है नहीं, तो खाने के तेल के मामले में हमें आत्मनिर्भर होना है। उसके लिए हम क्या कर रहे हैं? ऑयल पाम पर राष्ट्रीय मिशन, एक हमारा क्या है, national mission on oil palm, जो खाद्य तेल है, खाने का तेल है, उसका उत्पादन बढ़ाने के लिए हमने एक मिशन चलाया है। नाम क्या है? क्या बच्चों? नाम है national mission on oil palm. तो इसके लिए दो सम्मेलन आयोजित किए गए, क्योंकि भाई जो भी लोग इससे जुड़े हुए हैं उनके साथ एक सम्मेलन हुआ पहला नॉर्थ ईस्ट के लिए, कहा? नॉर्थ ईस्ट के लिए, और दूसरा हुआ नॉर्थ ईस्ट से अलग जो भारत है ना इधर वाला, उसके लिए बच्चों। तो नॉर्थ ईस्ट वाले के लिए बच्चों गुवाहाटी में, गुवाहाटी में हुआ सम्मेलन, ये सबसे पहला था। उसके बाद जो हुआ था वो हैदराबाद में हुआ था। दोनों ही महत्वपूर्ण है। तो अगर नॉर्थ ईस्ट के लिए पूछे तो वो कहाँ हुआ था बच्चों? गुवाहाटी में। अगर नॉर्थ ईस्ट से अलग के लिए पूछे तो वो हैदराबाद में। कहाँ पे? हैदराबाद में। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है, जल्दी बताओ बच्चों, क्या अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को मनाया जाता है? इंटरनेशनल वाले की बात है ये, ठीक है, इंटरनेशनल। हमारा राष्ट्रीय बालिका दिवस तो जनवरी में मनाया जाता है। कब? जनवरी में मनाया जाता है। लेकिन ये जो इंटरनेशनल है ये 11 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो इसका जो बच्चों ये 11 अक्टूबर को मनाया जाता है, तो ये इसकी थीम वगैरह तो इस बार की याद करेंगे हम, पुरानी नहीं, बस ये याद रखो कि 11 अक्टूबर को ये मनाया जाता है, ठीक है। चलो, टाटा सन्स ने एयर इंडिया को कितने हज़ार करोड़ में खरीदा था बच्चों? अट्ठारह हज़ार करोड़ में खरीदा था, ठीक है? चलो अट्ठारह हज़ार करोड़ में खरीदा था। बंदरगाह से संबंधित, ये जो पोर्ट्स है ना, पोर्ट्स इंडिया में, उससे संबंधित जितनी भी जानकारी है, उसमें क्या रखने के लिए बच्चों, ट्रांसपेरेंसी को बढ़ावा देने के लिए जो हमारा मंत्रालय है, ministry of ports, shipping and waterways, ministry of ports, shipping and waterways जो मंत्रालय है, उसने एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया बच्चों। उस एप्लीकेशन का नाम क्या था? माई पोर्ट। क्या नाम था बच्चों? माई पोर्ट उसका नाम था, ठीक है। तो एड्यूर मिर्च कहाँ की है? केरल की है, जीआई टैग मिला। कुटियट्टू राम केरल का है, जीआई टैग मिला। मिहिदाना एक व्यंजन है, जीआई टैग मिला बच्चों, पश्चिम बंगाल का। वड़ा कोलम <laughs> बच्चों चावल है, <coughs> महाराष्ट्र का वो मिला बच्चों। सफेद प्याज को भी महाराष्ट्र के लिए मिला। कहां के लिए? महाराष्ट्र के लिए। ये पांचों मोस्ट इंपोर्टेंट क्या थे? जीआई टैग, और जिन्हें हाल ही में दिया जाता है ना दर्जा, वो ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, तो ये ध्यान रखना है। हाल ही में भारत सरकार ने किस कंपनी को महारत्न का दर्जा दिया? तो बच्चों पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन पिछले साल दिया था, है ना, पिछले साल ग्यारहवीं थी, ये ध्यान रखना, इतना ध्यान रखना, ग्यारहवीं। इसके बाद 2022 में बारहवीं भी बनाई है ना, आरईसी लिमिटेड, आरईसी लिमिटेड जो है बारहवीं महारत्न कंपनी है, है ना, बारहवीं महारत्न है आरईसी लिमिटेड, है ना। आरईसी लिमिटेड जो है वो है बारहवीं, तो ध्यान रखना आपको ये, क्योंकि हम पिछले साल का करंट अफेयर पढ़ रहे हैं तीन महीने का, तो तब पावर फाइनेंस लेटेस्ट थी, अब आरईसी लिमिटेड बारहवीं है। महारत्न कंपनियां कितनी है? बारह है कुल मिला के, कितनी? बारह बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में किस देश की एमी हंटर एक दिवसीय क्रिकेट में शतक बनाने वाली सबसे कम उम्र की महिला? एमी हंटर हैं बच्चों, सबसे कम उम्र की महिला बन गई है वो, है ना, क्या एक दिवसीय वनडे क्रिकेट में शतक लगाने वाली, और वो आयरलैंड की है। कहां की है? आयरलैंड की है बच्चों। पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान, जो भारत में बुनियादी ढांचा है, पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसे सुधारने के लिए, भारत को और ज्यादा विकसित करने के लिए बच्चों, जो एक पूरा क्या जो बच्चों क्या खर्चा जो है, फाइनेंशियल जो खर्चा है कुल मिला के, वो कितना होगा? सौ लाख करोड़ होगा। कितना बच्चों? सौ लाख करोड़ होगा। हरियाणा राज्य के किस शहर में हेली हब, हेली हब मतलब हेलीकॉप्टर का हब बच्चों, हरियाणा राज्य के किस शहर में हेली हब जो है बच्चों, हेली हब बनाने को मंजूरी दी गई है? क्या ये गुरुग्राम में दी गई है? क्या गुरुग्राम में बच्चों? बिल्कुल, देश भर में पांच बनाए जाएंगे, जिसमें से हरियाणा के जो गुरुग्राम में भी बनाया जा रहा है बच्चों, ठीक है।
चलो टी ट्वेंटी के सभी प्रारूपों के 300 मैचों में कप्तानी करने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बच्चों, दुनिया के पहले खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी, जिन्होंने टी ट्वेंटी के सभी प्रारूपों को अगर मिला लिया जाए, है ना, जितने भी हैं, तो उसमें कितनी बच्चों 300 मैचों में कप्तानी की है। किसमें? 300 मैचों में कप्तानी की है। विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? तो ये 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब बच्चों? विश्व खाद्य दिवस बच्चों कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर को, क्योंकि 1945 में इसी दिन रोम में, कहां पे बच्चों? रोम में खाद्य और कृषि संगठन, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं food and agriculture organisation FAO, इसकी स्थापना की गई। तो बच्चों इसकी स्थापना की गई इसलिए इसे वर्ल्ड फूड डे के तौर पे मनाया जाता है 16 अक्टूबर को। केंद्र ने माउंट, जो अंडमान का माउंट हैरियट है, उसका नाम बदल के क्या कर दिया है बच्चों? माउंट हैरियट मैंने आपको परिवर्तित नाम की क्लास में पढ़ाया है, परिवर्तित नाम की क्लास में पढ़ाया है बच्चों मैंने। जल्दी से बताओ क्या नाम कर दिया है केंद्र सरकार ने इसका? परिवर्तित नाम की क्लास में मैंने करवाया है बच्चों। माउंट मणिपुर, बहुत बढ़िया, सारे बच्चों को याद है, लगभग सारे बच्चों का सही आंसर है, एक भी बच्चे का आंसर अभी तक मुझे गलत नहीं दिख रहा। बहुत बढ़िया बच्चों, मणिपुर, माउंट मणिपुर, बहुत अच्छे, ठीक है। चलो, हाल ही में किसने भारत सरकार के मुख्य हाइड्रोग्राफर, हाइड्रोग्राफर जो बच्चों जमीन में पानी के अंदर जाके ना, पानी के अंदर जाके जो खोज वगैरह करता है ना, तो उसे बोला जाता है हाइड्रोग्राफर। तो वो अधीर अरोड़ा है। कौन है बच्चों? अधीर अरोड़ा है भारत के। कौन? अधीर अरोड़ा। गंगा नदी डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी बताओ बच्चों, गंगा नदी डॉल्फिन दिवस जल्दी से ही मनाना शुरू किया गया है, कब मनाया जाता है? क्या ये 5 अक्टूबर को तो नहीं मनाया जाता? अगर मैं कहूं 5 अक्टूबर सही तो नहीं है या गलत है? तो ये 5 अक्टूबर को ही मनाया जाता है बच्चों हर साल, ठीक है। भारत का जलीय जंतु कौन है? वो भी है ना, जलीय जंतु वो ही है गंगा नदी डॉल्फिन। एक बच्चों एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहां बनाया गया है? पटना में। एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर पटना में बच्चों बनाया गया है, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का निवास प्रमाण पत्र पाने वाली पहली महिला, क्योंकि लद्दाख को अलग कर दिया गया तो उसका निवास प्रमाण पत्र पाने वाली पहली महिला कौन बनी है बच्चों? क्या नाम है उनका? क्या फातिमा बानो उनका नाम है? क्या फातिमा बानो उनका नाम है बच्चों, जिन्हें लद्दाख की पहली महिला ऐसी बनने का गौरव प्राप्त हुआ है, जिन्हें वहां रहने का सर्टिफिकेट मिला है बच्चों, ठीक है, सर्टिफिकेट मिला है। मेरी लेबोन क्रिकेट क्लब ने किन दो भारतीय खिलाड़ियों को बच्चों लाइफ टाइम मेंबरशिप दी है? लाइफ टाइम मेंबरशिप दी है किन दो खिलाड़ियों को? क्या वो जवागल श्रीनाथ और हरभजन सिंह है? बच्चों एक क्लब है मेरी लोब, मेरी लेबोन क्रिकेट क्लब, ठीक है, मेरी लेबोन क्रिकेट क्लब एमसीसी, इसने दो भारतीय गेंदबाजों को अपनी आजीवन सदस्यता दी है, ठीक है, आजीवन सदस्यता। विश्व आयोडीन अल्पता दिवस, जल्दी बताओ कब मनाया जाता है? 21 अक्टूबर को आयोडीन डेफिशिएंसी डे, यानी आयोडीन की जो कमी हो जाती है वो, तो आयोडीन अल्पता दिवस मनाया जाता है बच्चों 21 अक्टूबर को। कब? 21 अक्टूबर को। फेसबुक कंपनी के सीईओ मार्क जकरबर्ग ने कंपनी का नाम बदलकर क्या कर दिया है बच्चों? <laughs> कंपनी का नाम बदल के मेटा कर दिया है, ठीक है, मेटा कर दिया है कंपनी का नाम। दीपिका पादुकोण को अपना ब्रांड एम्बेसडर जल्दी बताओ क्या एडिडास ने बनाया है? बिल्कुल एडिडास ने बनाया है दीपिका पादुकोण को अपना ब्रांड एम्बेसडर। कोंकण शक्ति किस देशों के बीच में है? तो देखो बच्चों, कोंकण जो है वो भी भारत और यूके के बीच में होता है और कोंकण शक्ति भी भारत और यूके के बीच में। बस इसमें क्या अंतर है, ये तीनों सेनाओं का होता है। कोंकण शक्ति तीनों सेनाओं का, कोंकण भी भारत और किसके बीच में है? यूके के बीच में, ब्रिटेन के बीच में ही है, लेकिन कोंकण शक्ति तीनों सेनाओं का होता है, ठीक है, तीनों सेनाओं का होता है। कोंकण भी भारत और ब्रिटेन की नेवी के बीच में होता है, ठीक है। इंद्रधनुष भारत और ब्रिटेन की वायुसेना के, अजय वारियर भारत और ब्रिटेन की मिलिट्री के बीच होता है, ध्यान रखना है। इंद्रधनुष बच्चों भारत और ब्रिटेन की वायुसेना, कोंकण भारत और ब्रिटेन की नेवी, अजय वारियर भारत और ब्रिटेन की किसके बीच में बच्चों? मिलिट्री के बीच में होता है। हाल ही में भारत ने जयनगर कुर्था रेल लिंक किस देश को सौंपा है बच्चों? तो जयनगर कुर्था, इन दो स्थानों को जोड़ने वाला ये बच्चों नेपाल है ना, नेपाल जो है इसको सौंपा है, जो बिहार में जयनगर को किससे जोड़ता है? नेपाल में कुर्था से जोड़ता है। बिहार में जयनगर को नेपाल में कुर्था से बच्चों। हाल ही में किसने गो फर्स्ट द्वारा संचालित पहली श्रीनगर शारजाह उड़ान को हरी झंडी दिखाई? बच्चों श्रीनगर से इंटरनेशनल उड़ान गई और वो कहां गई बच्चों? पहली वो गई कहां? शारजाह। और वो किसकी है बच्चों, कौन सी कंपनी की थी? गो फर्स्ट की। अमित शाह जो है उन्होंने हरी झंडी दिखाई। किसने? हरी झंडी बच्चों। श्रीनगर से शारजाह के बीच पहली डायरेक्ट उड़ान थी ये, है ना, पहली डायरेक्ट उड़ान थी बच्चों। और गो फर्स्ट जो है इस कंपनी का पुराना नाम गो एयर था। क्या नाम था बच्चों? गो एयर था। हाल ही में किस राज्य सरकार ने Shri Dhanvantari generic medical store योजना शुरू की? तो छत्तीसगढ़ ने धन्वंतरी जी के नाम से क्या की बच्चों? जेनरिक मेडिसिन, जेनरिक मेडिसिन बच्चों, है ना, जेनरिक मेडिसिन वाला ये शुरू किया था, है ना। बहुत सारे जेनरिक मेडिसिन स्टोर खोले गए छत्तीसगढ़ के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस जल्दी बताओ इसमें से कब मनाया जाता है? 23 अक्टूबर को इंटरनेशनल स्नो लेपर्ड डे मनाया जाता है। 23 अक्टूबर को इंटरनेशनल स्नो लेपर्ड डे बच्चों मनाया जाता है, ध्यान रखना है। भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का मेजबान कौन सा राज्य है? तो देखो इफ्फी 2021 का भी और इफ्फी का भी होस्ट तो एक ही कंट्री रहता है, होस्ट ज्यादातर अब एक ही कंट्री रहता है, उसका नाम क्या है? गोवा है बच्चों, ठीक है, उसका नाम है गोवा। किस देश ने सिजियान 21 नामक एक नए उपग्रह का सफलतापूर्वक बच्चों लॉन्च किया? सिजियान 21 ये नाम से ही दिख रहा है, ये सैटेलाइट लॉन्च किया गया किसके द्वारा? ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया बच्चों? चीन के द्वारा लॉन्च किया गया सिजियान 21, ठीक है। चलो, किस देश के विपक्षी नेता और राजनीतिक कैदी अलेक्सी नवाल्नी को बच्चों यूरोपीय संसद ने अपना सम्मान दिया? कौन सा? Sakharov prize for freedom of thoughts, Sakharov prize for freedom of thoughts दिया। कहां के हैं ये? ये बच्चों रूस के हैं। कहां के? रूस के। लेकिन ये वहां की सरकार के खिलाफ जो है बच्चों क्या होते हैं, सरकार के खिलाफ बोलते रहते हैं, तो इनकी पीठ थपथपाती है, इसलिए कौन? यूरोपीय संसद। आपने देखा होगा कि जब कभी घर में ऐसा होता है ना कि घर में एक बच्चा जो है जो घर के हिसाब से नहीं चलता, वो अपनी चलाने लगता है ना, वो कुछ भी उल्टा सीधा बोलने लगता है, तो जो बाहर के लोग हैं ना और जो उस घर से चिढ़ते हैं वो उसकी पीठ थपथपाते हैं, तू तो बिल्कुल ठीक है, तेरी कोई गलती नहीं है, है ना, क्योंकि उन्हें अच्छा लगता है, उन्हें अच्छा लगता है कि भाई ये बिगड़ तो रहा है ठीक, इसे और बिगाड़ देते हैं, है ना। और ये अक्सर होता है कि जब कोई भी बच्चा घर के खिलाफ जाएगा तो चार लोग पड़ोसी उसे जरूर और बढ़ावा देते हैं। तो यही है बच्चों यूरोपीय संसद जो है, क्योंकि वो रूस से थोड़ी सी क्या है बच्चों, थोड़ी रूस से उसकी दिक्कत रहती है, तो इसलिए जो अलेक्सी नवाल्नी है उन्होंने Sakharov prize for freedom of thought से सम्मानित किया है बच्चों। किस देश ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी, नूरी रॉकेट था बच्चों, कहां का? साउथ कोरिया का। कहां का? साउथ कोरिया का। भारतीय मूल की अनीता आनंद निम्न में से किस देश की नई रक्षा मंत्री बन गई हैं? अनीता आनंद किस देश की रक्षा मंत्री बनी है? जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों, क्या कनाडा की बनी है? बिल्कुल कनाडा की बनी है बच्चों अनीता आनंद, ध्यान रखना है। भारत का पहला टेस्ट ट्यूब बन्नी भैंस का बछड़ा कहां पैदा हुआ बच्चों? भारत का पहला टेस्ट ट्यूब बन्नी भैंस का बछड़ा, जल्दी बताओ, क्या गुजरात में पैदा हुआ? बिल्कुल गुजरा-, गुजरात के धनेज गांव में पैदा हुआ। कहां? गुजरात के धनेज गांव में। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने किसानों की सहायता के लिए कौन सी योजना शुरू की बच्चों? तो ये कृषि उड़ान 2.0, कृषि उड़ान 2.0 बच्चों, ठीक है, ये शुरू की नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने। फैजाबाद रेलवे स्टेशन का नाम बदल के अयोध्या कैंट कर दिया बच्चों, क्या? अयोध्या कैंट नाम किया गया फैजाबाद का नाम बदलकर। कौन सा राज्य खुले में शौच मुक्त पहला राज्य बना? तो गोवा बना बच्चों खुले में शौच मुक्त पहला राज्य, खुले में शौच मुक्त पहला राज्य बना गोवा, ठीक है।
ये सवाल अक्टूबर के मैक्सिमम आ सकते हैं बच्चों, ये तो अक्टूबर के थे, ठीक है। अब हम चलते हैं कहां, नवंबर पे। क्लास पसंद आ रही है भाई? पुराने सवाल याद हैं? जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको कितने सवाल याद थे इनमें से? जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको कितने सवाल याद थे? रोज क्लास लेने का बहुत बेनिफिट होता है। क्यों? क्योंकि जो रोज नहीं लेता ना, फिर वो पेपर में जाके जब एक महीने की करंट अफेयर पढ़ के जाता है तो कई बार कंफ्यूज होता है, कई बार कंफ्यूज होता है बच्चों, ठीक है। तो क्लास को लाइक और शेयर करते हुए आगे बढ़ जाओ यार, क्लास को लाइक और शेयर करते हुए आगे बढ़ जाओ। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बन गए बच्चों? टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले, तो क्या ये राशिद खान है बच्चों? बिल्कुल राशिद खान है, ठीक है। चलो, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का जन्मदिन था बच्चों, ठीक है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने किस शहर में भारत का पहला मानव युक्त महासागर मिशन बच्चों समुद्रयान लॉन्च किया? यानी समुद्रयान क्या है? मानव युक्त, जिसमें मानव भी जाएगा, ऐसा महासागर मिशन बच्चों। वो कहां? चेन्नई से लॉन्च किया। क्या चेन्नई से लॉन्च किया? बिल्कुल ठीक है, है ना बच्चों। सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली वो कहां की थी पिछले साल? सूरत की। कहां की? सूरत की। बच्चों शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने बाईस भाषाओं में जो आम बोलचाल वाले वाक्य है ना, उन्हें सीखने में मदद करने के लिए एक ऐप लॉन्च की। एक ऐप लॉन्च की जो बाईस भाषाएं हैं उनके शब्द, छोटे छोटे जो मोस्ट इंपोर्टेंट वाक्य है ना, मान लो मैं चेन्नई में चला जाऊं, मुझे वहां की लैंग्वेज बिल्कुल नहीं आती और अंग्रेजी भी ना आए, तो मतलब वहां की लैंग्वेज के छोटे छोटे कुछ वाक्य कम से कम मैं कर पाऊं, ठीक है। तो यह है भाषा संगम ऐप या संगम ऐप, है ना। भाषा संगम ऐप या संगम ऐप के नाम से आपसे पूछा जाएगा बच्चों, है ना। सिंधु नदी डॉल्फिन की जनगणना किसने शुरू की? पंजाब ने शुरू की बच्चों, सिंधु नदी डॉल्फिन की, ठीक है। पब्लिक अफेयर इंडेक्स में ऊपर, सबसे ऊपर कौन सा है? पब्लिक अफेयर इंडेक्स यानी पब्लिक से संबंधित जो मामले हैं बच्चों, उस इंडेक्स में सबसे पहले नंबर पे कौन है? केरला है। कौन है? केरला है। हाल ही में किस देश ने कोविड उपचार के लिए मोलनुपिरावीर दवा को विश्व की पहली अधिकृत दवा के तौर पे बच्चों घोषित किया? देखो कोविड की वैक्सीन खूब बनी, लेकिन कोविड के लिए किसी ने यह नहीं बताया कि यह दवा है कोविड की। कोविड में बुखार हुआ तो बुखार की दवा, कोविड में जुकाम हुआ तो जुकाम की दवा, कोविड में कुछ और हुआ तो उसकी दवा, लेकिन ये दवा बनाई इन्होंने यूके ने पहली मोलनुपिरावीर नाम की बच्चों, मोलनुपिरावीर नाम की दवा बनाई, ब्रिटेन वो देश बना था पहला बच्चों। डेमन गलगुट को मिला था बच्चों क्या 2021 का बुकर प्राइज, कहां के थे ये? दक्षिण अफ्रीका के। डेमन गलगुट को मिला था 2021 का। 2022 का जल्दी बताओ मैं सही कह रहा हूं या गलत। 2022 का शेहान करुणा तिलका को मिला है बच्चों। शेहान करुणा तिलका जो कि कहां के हैं? जो कि श्रीलंका के हैं। मैं सही कह रहा हूं या गलत? मैं सही कह रहा हूं या गलत बच्चों? पिछले साल डेमन गलगुट को मिला, इस बार शेहान करुणा तिलका को मिलका मिला बच्चों।
जल्दी बताओ कहाँ के हैं वो? श्रीलंका के, बिल्कुल सही कह रहा हूं या मैं गलत? ठीक है ना, श्रीलंका के हैं, उन्हीं को मिला है बच्चों, ठीक है। चलो, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, तो ये मनाया जाता है पांच नवंबर को बच्चों, है ना। <laughs> सुनामी जागरूकता दिवस पांच नवंबर को मनाया जाता है बच्चों, ठीक है। प्रधानमंत्री मोदी ने पांच नवंबर को केदारनाथ धाम में किस प्रसिद्ध गुरु की प्रतिमा का अनावरण किया? 2021 की बात चल रही है, आदि शंकराचार्य की, है ना, आदि शंकराचार्य की बच्चों। कॉप 26 जो जलवायु शिखर सम्मेलन हुआ बच्चों, तो वहां नेताओं ने किस वर्ष तक वनों की कटाई को समाप्त करने का और उलटने का वादा किया? यानी अभी क्या होता है, हर साल वन कम होते हैं, तो उन्होंने कहा एक तो हम वनों की कटाई समाप्त करेंगे और इसके अलावा बच्चों क्या करेंगे, वनों का हर साल बढ़ेगा प्रतिशत, कम नहीं होएगा, कम नहीं होएगा। तो बच्चों ये 2030 तक का लक्ष्य है। और नेट जीरो, जो नेट जीरो कार्बन है निकालना यानी प्रदूषण, वो 2070 तक का लक्ष्य है। वो कब तक का है बच्चों? 2070 तक का है, ठीक है। चलो, पिछले साल कहां हुआ था ये? कॉप 26 का आयोजन हुआ था ग्लासगो स्कॉटलैंड में। कॉप 27 का इस बार हुआ है कहां बच्चों? मिस्र के शर्म अल शेख में। कहां? मिस्र के शर्म अल शेख में कॉप 27 बच्चों, ठीक है, कॉप 27 ध्यान रखना है। अगला है, चीन की स्पेस वॉक करने वाली पहली महिला कौन है? जल्दी बताओ इसमें से बच्चों। वांग यापिंग है चीन की स्पेस वॉक करने वाली पहली। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में कौन पहले नंबर पर रहा था बच्चों? Singapore university. पिछले साल की जो रैंकिंग थी वो 2022 के नाम से आई और सिंगापुर है ना बच्चों, अच्छा सिंगापुर यूनिवर्सिटी। और जो इस बार की रैंकिंग थी बच्चों, जो पिछले बार की क्या थी, जो पिछले बार की वर्ल्ड की रैंकिंग थी उसमें मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है। ये दोनों ही नाम याद रखो। इसके अब हम करेंगे इस साल के, इसके बाद, वरना कंफ्यूज हो जाओगे। पिछले साल कौन? सिंगापुर यूनिवर्सिटी पहले नंबर पे एशिया में, वर्ल्ड में मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी बच्चों, ठीक है। चलो अब इस साल के हम करेंगे याद अपनी अब की क्लास में। कौन से राज्य की चंबा चप्पल को जीआई टैग मिला है? हिमाचल प्रदेश की चंबा चप्पल को जीआई टैग मिला है बच्चों। लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक में कौन सा राज्य पहला स्थान प्राप्त हुआ? लॉजिस्टिक यहां बच्चों जहां रखने वखने की चीजें है ना, बढ़िया है, किसी बिजनेस के लिए कुछ रखने के लिए स्टोर वगैरह सब बढ़िया होने चाहिए ना, लाने ले जाने की सुविधाएं। तो लॉजिस्टिक जो है इसमें गुजरात पहले नंबर पे था बच्चों। कौन सा? गुजरात पहले नंबर पे था। कर्नाटक सरकार ने, मैंने परिवर्तित नाम में करवाया है ये, मुंबई कर्नाटक क्षेत्र का नाम क्या कर दिया है? जल्दी बताओ बच्चों, जल्दी से कमेंट करके बताओ, मुंबई कर्नाटक क्षेत्र का नाम क्या कर दिया गया है कर्नाटक सरकार के द्वारा।
बहुत बढ़िया, कित्तूर कर्नाटक। कित्तूर कर्नाटक ये नाम कर दिया बच्चों, मुंबई कर्नाटक का नाम। कोविड 19 के इलाज के लिए दुनिया का पहला प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन। कोविड 19 के इलाज के लिए दुनिया का पहला प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन जो है उसका नाम डीएनए वैक्सीन बच्चों जायकोव डी। क्या नाम है? जायकोव डी। और वो भारत ने ही बनाया। पहला बच्चों डीएनए वैक्सीन बनाया भारत ने, जायकोव डी उसका नाम है, याद रखना है। कौन सा देश 2022 में कॉप 27 जलवायु सम्मेलन की मेजबानी करने वाला है बच्चों? की है, ये तो पुराना क्वेश्चन है ना, तो मिस्र में हुआ है। 2022 का कॉप 27 मिस्र में है ना, शर्म अल शेख में। कहां पे? शर्म अल शेख में बच्चों, ठीक है। चलो, एप्पल फेस्टिवल कहां मनाया गया 2021 का? जम्मू कश्मीर में बच्चों। ऑक्सफोर्ड का वर्ड ऑफ द ईयर 2021 का था कौन सा? वैक्स, ठीक है। जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना दिल्ली की है। कहां की बच्चों? दिल्ली की। किस वर्ष तक भारत विश्व बच्चों भारत जो है किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन नेट जीरो के लक्ष्य को हासिल कर लेगा? 2070 तक, ठीक है। तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2020 प्रियंका मोहिते को दिया गया। ये कौन है? माउंटेनियर है बच्चों, है ना, जो पर्वत वगैरह पे विजय प्राप्त करती हैं। पहला खेलो इंडिया तीरंदाजी टूर्नामेंट सोनीपत में हुआ पिछले साल। कहां? सोनीपत में बच्चों। रिश्वत जोखिम सूचकांक में भारत की रैंक 82 थी बच्चों, ठीक है। चलो, हाल ही में जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जारी किया गया, इसमें भारत की रैंक क्या है? तो देखो पिछले बार का जलवायु परिवर्तन जो है प्रदर्शन उसे छोड़ दो, इस बार आठ है, पिछले बार दस थी। चलो देख लो, दस पिछले बार थी, दो हजार <coughs> बच्चों बाईस का जो किया गया है उसमें आठ है। कितनी है? आठ। 2022 में क्या है? आठ है बच्चों, ठीक है। चलो पिछले साल दस थी, कितनी पिछले साल थी बच्चों? दस। ये मैं आपको फिर से करवाऊंगा, सूचकांक की क्लास में आपको शाम को भी करवाऊंगा बच्चों, किसमें? जो शाम को आपके रैपिड फायर होते हैं, ठीक है। चलो, एमवे इंडिया ने निम्न में से किस मशहूर अभिनेता को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो अमिताभ बच्चन बच्चों एमवे इंडिया के बने थे ब्रांड एम्बेसडर, साथ में मीराबाई चानू भी। एमवे इंडिया के मीराबाई चानू और बच्चों कौन है? एक अमिताभ बच्चन बने इसके ब्रांड एम्बेसडर बच्चों। हाल ही में भारत ने 10 नवंबर 2021 को कौन सा इलेक्ट्रिक वाहन जागरूकता वेब पोर्टल लॉन्च किया बच्चों? इलेक्ट्रिक वाहन जागरूकता वेब पोर्टल जो बताएगा इलेक्ट्रिक वाहन जो है उनका क्या महत्व है, उनसे संबंधित सारी जानकारी उपलब्ध कराएगा। ई अमृत पोर्टल है, क्या नाम है? ई अमृत पोर्टल। यूके ब्रिटेन के सहयोग से इसे बनाया गया बच्चों, ब्रिटेन के सहयोग से इसे बनाया गया था, ध्यान रखना है, ठीक है। ICC T twenty world cup में न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराकर अपना पहला बच्चों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जीता? 2021 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ, ठीक है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता था बच्चों। ऑस्ट्रेलिया ने दो साल लगातार हुआ है। पिछले बार ऑस्ट्रेलिया ने जीता था बच्चों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। इस बार जरा बताओ किसने जीता है? इस बार जीता है इंग्लैंड ने। 22 का जीता है इंग्लैंड ने बच्चों, और 21 का जीता था किसने? ऑस्ट्रेलिया ने पहली बार। इंग्लैंड ने जीता है दूसरी बार, ठीक है? इंग्लैंड ने जीता है दूसरी बार। बच्चों, मैंने 2021 पूछा है, कुछ बच्चे अभी भी इंग्लैंड बता रहे हैं। आप सवाल पढ़ो, आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कौन सा बच्चों 2021 किसने जीता? दो साल लगातार वर्ल्ड कप हुए हैं। पिछले साल का ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, इस बार का किसने जीता है? 22 का 22 का इंग्लैंड ने जीता है। ध्यान रखो, सवाल जो पूछा जाए वही बताना है बच्चों, गलत मत कर देना है ना, गलत मत कर देना, ठीक है। पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2007 में भारत ने जीता था बच्चों, किसने? भारत ने जीता था। वह टीम जिसने दो बार जीता है वेस्ट इंडीज, और अब इसमें कौन और जुड़ गया बच्चों? इंग्लैंड और जुड़ गया है ना, इंग्लैंड और जुड़ चुका है जिसने दो बार वर्ल्ड कप जीता है, ध्यान रखना है। चलो, राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी का अगला प्रमुख, जो बच्चों नेशनल क्रिकेट एकेडमी है ना, जिसके पहले राहुल द्रविड़ कोच थे एक तरह से, ठीक है, प्रमुख थे। अब उसके प्रमुख कौन बन गए बच्चों? उसके प्रमुख कौन बन गए हैं? वीवीएस लक्ष्मण बन गए, ठीक है, क्योंकि कोच बन गए राहुल द्रविड़ सीनियर टीम के, तो वो जगह होगी खाली नेशनल क्रिकेट एकेडमी की, तो उसके कौन बने हैं बच्चों? चीफ वीवीएस लक्ष्मण बने हैं। बाल दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? 14 नवंबर को, और वर्ल्ड डायबिटीज डे भी 14 नवंबर को ही मनाया जाता है, ठीक है। चलो, रिटेल डायरेक्ट स्कीम और इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम, तो ये किस संगठन की दो स्कीम है बच्चों? आरबीआई की दो स्कीम है। किसकी? आरबीआई की ये दो स्कीम है, ठीक है। चलो, ऑम्बुड्समैन वर्ड तो जहां भी आता है ना, इसका मतलब शिकायत या उनके निवारण से है, शिकायतें, कंप्लेंट्स या उनका रिड्रेसल होता है, इसका मतलब बच्चों एम्बुड्समैन का, ठीक है। चलो, राज्यसभा के नए महासचिव कौन थे? क्या पीसी मोदी थे? पीसी मोदी बने बच्चों राज्यसभा के नए महासचिव। अब तो राज्यसभा के नए सभापति भी मिल गए हैं नए, जिनका नाम है जगदीप धनखड़। क्या नाम है? जगदीप धनखड़ बच्चों। केसर हिंद को किस राज्य की राजकीय तितली के रूप में घोषित किया गया है बच्चों? केसर हिंद तितली बनी राज्य की कौन सी की? अरुणाचल प्रदेश की। किसकी बच्चों? केसर हिंद अरुणाचल प्रदेश की बनी बच्चों, ठीक है। चलो, हिंदी की प्रख्यात लेखिका का 90 साल की उम्र में निधन हुआ था, उनका नाम था मन्नू भंडारी। बच्चों मन्नू भंडारी का निधन हुआ पिछले साल, हिंदी की प्रख्यात लेखिका है बच्चों, और महाभोज इनका सबसे ज्यादा प्रसिद्ध कृति है बच्चों, उपन्यास है महाभोज, याद रखना है, ठीक है। चलो, सबसे ज्यादा वर्ल्ड डायबिटीज डे मैंने आपको बताया था, इसकी थीम, थीम हम इस बार की याद करेंगे ना, थीम पिछले बार की नहीं पूछेगा, थीम मैंने शाम को पढ़ानी शुरू कर दी है। कल का जो रैपिड रिवीजन था ना, उसमें बच्चों आई है थीम तीन महीने की, आज दो तीन महीने की रहेगी और फिर एक क्लास में और करेंगे आगे की, ठीक है। चलो, तो ये हो गया। हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया? तो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन उत्तर प्रदेश में किया गया बच्चों, है ना, इसमें उत्तर प्रदेश में। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में बच्चों 22 किस देश में आयोजन हो रहा है इसका? कतर दोहा में, है ना, कतर दोहा में इसका आयोजन हो रहा है फीफा वर्ल्ड कप का बच्चों, ठीक है। फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन कतर दोहा में। तेलंगाना के निम्न में से किस गाँव को दुनिया का बेस्ट टूरिज्म गाँव चुना गया है बच्चों? बेस्ट टूरिज्म पोचमपल्ली को, किसको? पोचमपल्ली को चुना गया है बच्चों। भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान और स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय, इसका उद्घाटन कहाँ किया गया? भगवान बिरसा मुंडा बच्चों ये झारखंड से रिलेटेड है, कहां से? झारखंड से, ठीक है। तो भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान और स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन रांची में किया गया बच्चों, कहां? रांची में किया गया। कर्नाटक रत्न पुरस्कार किसे मिला मरणोपरांत? तो बहुत कम उम्र में पुनीत राजकुमार की डेथ हो गई। किसकी? पुनीत राजकुमार की बहुत कम उम्र में डेथ हो गई बच्चों, और उन्हें कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है, पुनीत राजकुमार को। रक्षा राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व कि किस जगह शुरू हुआ बच्चों, किस जिले में? तो देखो झांसी में, है ना, झांसी में राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व जो है मनाया गया था पिछले साल बच्चों। यूपी का पहला एयर पॉल्यूशन कंट्रोल टावर, वो पहला एयर पॉल्यूशन कंट्रोल टावर बच्चों नोएडा में, ठीक है, नोएडा में। लाभार्थियों को सीधे कानूनी सलाह और परामर्श देने वाले जो पैनल वकीलों से जुड़ने के लिए एक ऐप लॉन्च किया गया, उनका नाम था citizen tele law, citizen tele law उसका नाम था बच्चों, ठीक है। चलो 17 नवंबर से 19 नवंबर 2021 तक कहां पर हॉट एयर बैलून कार्यक्रम का आयोजन किया गया बच्चों? हॉट एयर बैलून कार्यक्रम क्या वाराणसी में? क्या वाराणसी में? बिल्कुल वाराणसी में बच्चों, ठीक है। चलो भारतीय वायुसेना में जो ग्रुप कैप्टन थे अभिनंदन वर्धमान, उन्हें किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया बच्चों? वीर चक्र से, ठीक है, वीर चक्र। आपको पता है ना, ये जो बालाकोट एयर स्ट्राइक जो हुई थी, जब चले गए थे वो कहां? पाकिस्तान के जहाज को के पीछे पीछे चले गए थे, ठीक है, पाकिस्तानियों ने पकड़ भी लिया था, एक दिन बाद उन्हें छोड़ना पड़ा। तो वो है अभिनंदन बच्चों वर्धमान, उन्हें वीर चक्र से सम्मानित किया गया बच्चों, ठीक है।
हाल ही में बैडमिंटन विश्व महासंघ ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया? बैडमिंटन वर्ल्ड बच्चों जो है फेडरेशन, किसे बच्चों लाइफ टाइम अचीवमेंट से सम्मानित किया? प्रकाश पादुकोण को। किसको? प्रकाश पादुकोण को इन्होंने किया था, ठीक है। किस बॉलीवुड अभिनेता को महाराष्ट्र का कोविड वैक्सीन ब्रांड एम्बेसडर, क्या सलमान खान को बनाया गया था बच्चों? बिल्कुल, सलमान खान को महाराष्ट्र का कोविड वैक्सीन ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र, ग्रास कंजर्वेशन सेंटर जो है भारत का पहला, तो रानी के खेत की भाई घास भी जरूरी है, रानी के खेत की तो घास को भी संरक्षित करना पड़ेगा, है ना, उसे भी बचा के रखना पड़ेगा, है ना। तो घास संरक्षण केंद्र रानी खेत, रानी खेत अल्मोड़ा। किस पुलिस स्टेशन को 2021 का बेस्ट पुलिस स्टेशन का दर्जा मिला? सदर बाजार को बच्चों, 2021 का बेस्ट पुलिस स्टेशन। लाल सलाम किसने लिखा था? स्मृति ईरानी ने लिखा। स्मृति ईरानी ने एक उपन्यास लिखा बच्चों, लाल सलाम, ठीक है। किस समाज सेवी संस्था को साल 2021 के लिए इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार के लिए चुना गया? जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों। एक समाज सेवी संस्था जिन्हें इंदिरा गांधी बच्चों prize for peace disarmament and development से सम्मानित किया गया, कौन सी? बहुत बढ़िया, विवेक कह रहे हैं प्रथम, बहुत अच्छे। शुभम भी प्रथम कह रहे हैं बच्चों, बहुत अच्छे, है ना, विवेक भी, शुभम भी, ठाकुर भानु। चलो बच्चों, तो ये हो गए 25 लाख, इसमें कितनी मिलती है बच्चों? राशि मिलती है। इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार में 25 लाख रुपए राशि मिलती है। पाताल पानी, जल्दी से कमेंट करके बताओ, मैंने पढ़ा रखी है अलग से भी क्लास में। देखो परिवर्तित नाम, जब आप शाम को वो करते हो ना, जब आप शाम को रैपिड रिवीजन की क्लास कर लेते हो, तो ये वाली चीजें आपकी बिल्कुल क्लियर हो जाती हैं, ये चीजें बिल्कुल क्लियर हो जाती हैं, जो भी टॉपिक वहाँ हो जाता है। तो पाताल पानी जाए पाताल से लाना पड़े, टंट्या मामा, है ना, टंट्या मामा, क्या नाम है बच्चों? Tantya Mama railway station. Hydrogen ऊर्जा पर पहला अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? हाइड्रोजन ऊर्जा पर, तो ये बच्चों नई दिल्ली में किया गया। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? क्या 26 नवंबर को ही मनाया जाता है? क्या 26 नवंबर को जब क्या होता है बच्चों? जब वर्गीज कुरियन की जयंती है। जो वर्गीज कुरियन भारत में श्वेत क्रांति के जनक थे, ऑपरेशन फ्लड के जनक थे, उनका जन्मदिन है बच्चों 26 जनवरी, ठीक है, ये 26 नवंबर, तो ये इस दिन मनाया जाता है बच्चों, श्वेत, है ना, ये इस दिन मनाया जाता है। चलो दो महीने खत्म भाई, तीसरा महीना बचा है। ज्यादा नहीं करवाए बच्चों मैंने, ज्यादा इसलिए नहीं करवाए कि जो बिल्कुल मोस्ट इंपोर्टेंट है वही रखे हैं, और ज्यादा एक्सप्लेनेशन भी नहीं दे रहा हूं क्योंकि इसमें बस इतनी इतनी चीजें आने के चांस हैं। तो आप एक बार ये देख लो, एक बार अगर हो सके तो और देख लेना वीडियो, वीडियो ना देखो तो एक बार पीडीएफ देख लेना, जैसे आपको ठीक लगे, ठीक है।
बच्चों अब लास्ट मंथ है, देखो कब तक चलेगी, जितने क्वेश्चन है देख लेते हैं अभी। मेरे ख्याल से बीस एक मिनट चलेगी और, है ना, बीस एक मिनट और चलेगी बच्चों ना। चलो, ट्विटर के नए बच्चों सीईओ, तो अब तो ये भी नहीं है। देखो पिछले बार था ये सवाल, पिछले बार ये सवाल था, अब क्या सवाल बनेगा बच्चों? अब सवाल बनेगा कि ट्विटर के कौन सीईओ थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया, तो वो सीईओ हैं पराग अग्रवाल, ठीक है, पराग अग्रवाल हैं ट्विटर के वो सीईओ जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है बच्चों, ध्यान रहेगा, पराग अग्रवाल ने इस्तीफा दे दिया है क्योंकि ट्विटर एलन मस्क ने ले लिया है ना, या ये कह सकते हो कि उन्हें निकाल दिया गया एक तरह से बच्चों, ठीक है। चलो, है ना, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन हैं? तो अभी भी वही हैं बच्चों, एडमिरल आर हरि कुमार, नौसेना चीफ है हमारे आर हरि कुमार बच्चों, ठीक है। स्ट्रीट प्रोजेक्ट योजना कहां की है? केरल की है। केरल की जो अंदरूनी है जगह राज्य में, वहां तक भी टूरिज्म को ले जाने के लिए स्ट्रीट प्रोजेक्ट चलाया बच्चों, किसने? केरल ने चलाया, ध्यान रखना है, ठीक है बच्चों। एक देश है जिसने यूके के जो औपनिवेशिक यानी एक तरह से जो यूके का राज उस पर अभी भी चल रहा था, उससे पूरी तरह मुक्त होने की घोषणा की, उसका नाम है बारबडोस। क्या बच्चों? बारबडोस। तेजस्विनी और हौसला योजना कहां की है बच्चों? ये जम्मू कश्मीर बैंक ने शुरुआत की है इनकी, जम्मू कश्मीर बैंक ने बच्चों। 18 से 35 साल की आयु की जो लड़कियां या महिलाएं हैं वो बच्चों अपना व्यापार शुरू कर सकें, उसमें आत्मनिर्भर बनाने में मदद करती हैं ये तेजस्विनी और हौसला दोनों योजनाएं। वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है 1 दिसंबर को बच्चों, कब? 1 दिसंबर को। बच्चों सातवीं बार बैलन डी और अवार्ड मिला था पिछले साल 2021 में, सातवीं बार मिला था बच्चों, किसको? लियोनेल मेसी को। इस बार दूसरे व्यक्ति को दे दिया गया है, इस बार मेसी को नहीं मिला, लेकिन हम वो साथ में नहीं पढ़ेंगे वरना कंफ्यूज हो जाओगे। 21 का किसे मिला था बच्चों? ये लियोनेल मेसी को मिला था, ठीक है। छठा ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल हुआ बच्चों, ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल, उसमें बेस्ट एक्टर मिला था धनुष को, ठीक है, धनुष को मिला था ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में अवार्ड बच्चों, ठीक है। इफ्फी, पिछले साल इफ्फी में बच्चों शूटिंग के लिए देश का सबसे अनुकूल राज्य कौन सा था? उत्तर प्रदेश, पिछले साल 2021 में। वर्ल्ड एथलेटिक्स ने किसे विमेन ऑफ the year से सम्मानित किया था पिछले साल बच्चों? Women of the year Anju Bobby George को सम्मानित किया था भारत की, इसलिए आज भी ये सवाल रेलिवेंट है। वर्ल्ड एथलेटिक्स ने जो इनका बच्चों क्या है योगदान है, जो इनका योगदान है एथलेटिक्स में, उसके लिए अंजू बॉबी जॉर्ज को सम्मानित किया गया था। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की ताजा रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर बच्चों तेल अवीव था। कौन सा? तेल अवीव। बच्चों 2021 में महिला बैलन डी और किसने जीता था? एलेक्सिया पुटलस ने। कहां की है वो? स्पेन की। कहां की? स्पेन की बच्चों, ठीक है। असम वैभव कहां का सर्वोच्च सम्मान है? असम का। किसे दिया गया? रतन टाटा जी को दिया गया था बच्चों। वॉल्ट डिज्नी जो है, आप जानते हो ना, डिज्नी की मूवी वगैरह भी आती है, तो वॉल्ट डिज्नी ने अपने अट्ठानवे साल के इतिहास में पहली बार किसी महिला को अध्यक्ष बनाया बच्चों। उनका नाम क्या था?
उनका नाम था सूजन अर्नोल्ड। क्या? सूजन अर्नोल्ड नाम था बच्चों। मैरियम वेबस्टर ने 2021 के लिए अपना वर्ड ऑफ़ द ईयर चुना था किसको? वैक्सीन को। किसको बच्चों? वैक्सीन को क्या? जल्दी बताओ। मैरियम वेबस्टर ने क्या वैक्सीन को चुना था? बिल्कुल वैक्सीन को। और ऑक्सफोर्ड ने वैक्स को। पिछले साल ऑक्सफोर्ड ने वैक्स को बच्चों, ठीक है? चलो 8 दिसंबर 2021 को जो सातवां एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार है, कृषि से संबंधित है, वो किसको दिया गया था? वो दिया गया था बच्चों वी प्रवीण राव को। किसको? वी प्रवीण राव। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस 2 दिसंबर को हर बार मनाया जाता है, 2 दिसंबर को। बच्चों, जितना बता रहा हूँ ना, उतना ही करना है ना। इसमें थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा लिखा हुआ है तो उसे इग्नोर करना है, ध्यान रखना है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पहले प्रबंध निदेशक फ़र्स्ट बच्चों डिप्टी एमडी कौन है अभी? तो वो है गीता गोपीनाथ। कौन? गीता गोपीनाथ बच्चों, है ना? चलो, गोल्डन पीकॉक अवार्ड पिछले बार कौन सी मूवी को दिया गया था? पिछले बार कौन सी मूवी को दिया गया था? तो बच्चों, पिछले बार रिंग वांडरिंग को दिया गया था 2021 में। जल्दी बताओ 2022 में किसको दिया गया है? 2021 में रिंग वांडरिंग को दिया गया था। देखो, पिछले साल की और अब की डेट सेम है। पिछले साल भी 20 से 28 नवंबर को और अब की बार 2022 में भी 20 से 28 नवंबर को। पिछले बार रिंग वांडरिंग को दिया गया बच्चों, अब की बार बताओ किसको दिया गया? ये इफ्फी वाला अवार्ड, इफ्फी वाला award. I have electric dreams, बहुत बढ़िया। I have electric dreams बच्चों, इस साल इस साल I have electric dreams CODA को तो बच्चों ऑस्कर पुरस्कार मिला। हम अपने वाले की बात कर रहे हैं, I have electric dreams, बहुत बढ़िया। किस देश ने जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप जीता पिछले साल? तो जल्दी बताओ किसने जीता? अर्जेंटीना ने जीता है ना, अर्जेंटीना ने बच्चों। न्यूजीलैंड के एक बॉलर थे, 10 के 10 विकेट ले लिए उन्होंने टेस्ट मैच की पारी में, नाम था एजाज पटेल। नाम बच्चों एजाज पटेल। बच्चों एक्वेरियन अभ्यास किस किस के बीच में होता है? भारत और मालदीव के बीच होता है, ठीक है। डेविस कप किसने जीता था 2021 का? रूस ने जीता था बच्चों डेविस कप, ठीक है। चलो, भारत सरकार ने जो एससी के बच्चे हैं उनको बच्चों क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए और हॉस्टल वाली एजुकेशन देने के लिए एक योजना शुरू की। योजना का नाम था श्रेष्ठ। क्या नाम था बच्चों? श्रेष्ठ नाम था बच्चों, ठीक है। कौन सा राज्य था जो 100 परसेंट आबादी को जिसने कोरोना की सेकंड वैक्सीन भी दी थी और पहला राज्य बना था बच्चों? तो वो था हिमाचल प्रदेश, ठीक है। भारत रूस संवाद जो है बच्चों, भारत रूस का टू प्लस टू डायलॉग हुआ पहली बार और वो नई दिल्ली में हुआ था। कहां पे हुआ था? नई दिल्ली में हुआ था बच्चों, टू प्लस टू डायलॉग, है ना, जिसमें विदेश मंत्री और विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री दोनों हिस्सा लेते हैं, विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री बच्चों। 2021 में जर्मनी के नए चांसलर बने बच्चों ओलाफ शोल्ज। क्या नाम है उनका? ओलाफ शोल्ज बने नए बच्चों। छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया?
नीलमणि फूकन जूनियर को बच्चों, है ना? सत्तावनवा किसको दिया गया था? वो दामोदर मौजो को दिया गया। छप्पनवा बच्चों, असम के कवि हैं नीलमणि फूकन और बच्चों दामोदर मौजो को दिया गया कोंकणी के लिए सत्तावनवा। मानव अधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। कब? 10 दिसंबर को। मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था पिछले साल किसने? हरनाज कौर संधू ने। तीसरी महिला बनी, तीसरी लड़की बनी भारत से, जिन्हें क्या दिया गया बच्चों? मिस यूनिवर्स का खिताब जिन्हें मिला था, ठीक है? तो ये मिला था किसको? हरनाज कौर संधू को, ध्यान रखना है। भारत में गूगल में सबसे अधिक खोजा जाने वाला व्यक्तित्व 2021 में तो देखो नीरज चोपड़ा, और 2022 में अभी क्या नाम है उनका? नुपुर। पूरा नाम क्या है बच्चों? नुपुर। क्या नुपुर शर्मा है? जल्दी बताओ। 2022 में कौन सा? अभी मैंने बताया था। आईपीएल विषय है, आईपीएल विषय है बच्चों, है ना? 22 में बिल्कुल आईपीएल विषय और नुपुर जो है, पूरा नाम नुपुर शर्मा, ठीक है, उन दोनों को खोजा गया है। तो पिछले साल अगर व्यक्तित्व की बात करें तो नीरज चोपड़ा को, क्यों? क्योंकि 2021 में उन्होंने जीता था बच्चों, क्या उन्होंने जीता था? ओलंपिक का गोल्ड मेडल, और तब तक ज्यादा लोग उनको जानते नहीं थे, ठीक है। तो ओलंपिक का गोल्ड मेडल जीतते ही सर्च हुई बहुत सारी बच्चों, ठीक है। चलो ये हो गया। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय वास्तुकार ने royal institute of British architects द्वारा रॉयल गोल्ड मेडल जीता? तो रॉयल गोल्ड मेडल जीता गया था बच्चों किसके द्वारा? बालकृष्ण दोषी के द्वारा। किसके? बालकृष्ण दोषी के द्वारा बच्चों। उत्तर प्रदेश की किस नहर परियोजना का उद्घाटन किया गया पिछले साल? तो सरयू का किया गया बच्चों, ठीक है। 100% पेपरलेस बनने वाली दुनिया की पहली सरकार कौन सी बनी? तो वो बनी बच्चों संयुक्त अरब अमीरात में दुबई की, संयुक्त अरब अमीरात में दुबई की बच्चों। Time person of the year 2021 के कौन थे बच्चों? एलन मस्क थे। 22 के बताना जरा कौन है? 2021 के थे एलन मस्क, 2022 में जल्दी बताओ बच्चों कौन है? Time person of the year 2022 में कौन है? 21 के एलन मस्क, 2022 में कौन है? वोल्दोमिर जेलेंस्की। कौन है? वोल्दोमिर जेलेंस्की है 22 में बच्चों। वोल्दोमिर जेलेंस्की और the spirit of Ukraine, Volodymyr Zelensky और साथ में द स्पिरिट ऑफ यूक्रेन, इन दोनों को दिया गया बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका ने अमेरिका की किस जिम्नास्ट को बेस्ट एथलीट पुरस्कार से सम्मानित किया बच्चों? तो ये किया सिमोन बाइल्स को। किसको बच्चों? सिमोन बाइल्स को टाइम पत्रिका ने बच्चों 2021 की बेस्ट एथलीट चुना है। क्या चुना है बच्चों? बेस्ट एथलीट चुना है सिमोन बाइल्स ने बच्चों, ठीक है। चलो, किस देश की सरकार ने पीएम मोदी को अपने देश का सर्वोच्च सम्मान नग दग पेलजी खोरलो ये पुरस्कार दिया है? किस देश का है बच्चों? ये भूटान का है। कहां का है? भूटान का सर्वोच्च पुरस्कार दिया गया बच्चों। भारतीय शूटर कौन है जिन्हें 2021 के पैरालंपिक पुरस्कारों में बेस्ट विमेन बच्चों female debut, best female debut यानी जिन्होंने पहली बार ही, ऐसी महिलाएँ जिन्होंने पहली बार ही हिस्सा लिया था पैरालंपिक में, उन्हें बेस्ट फीमेल डेब्यूट का अवार्ड किसे मिला था? ये मिला था बच्चों किसको? अवनी लेखरा को। किसको? अवनी लेखरा को। विजय दिवस भारत में प्रति साल 16 दिसंबर को मनाया जाता है और 1971 की युद्ध में भारत की विजय का ये प्रतीक है बच्चों। जब भारत ने बच्चों 16 दिसंबर के दिन पाकिस्तान को बुरी तरह से हराया था और पाकिस्तान के इक्यानवे हजार जो सैनिक हैं <coughs> उन्होंने सरेंडर कर दिया था बच्चों, ठीक है, सरेंडर कर दिया था बच्चों। कौन सा एयरपोर्ट जल्द ही देश का चार रनवे वाला पहला एयरपोर्ट बन जाएगा? आईजीआई। कौन सा बच्चों? <coughs> आईजीआई बन जाएगा। गोवा मुक्ति दिवस क्या 19 दिसंबर को मनाया जाता है? बिल्कुल 19 दिसंबर को ही मनाया जाता है बच्चों। 1961 में पुर्तगाली शासन से मुक्त कराया गया था गोवा को बच्चों। कहां? 1961 में, ठीक है। चलो, कौन बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी बने बच्चों? जो बैडमिंटन की विश्व चैंपियनशिप होती है ना, उसमें रजत पदक पहली बार ही किसी भारतीय ने जीता था और उनका नाम था बच्चों क्या? किदाम्बी श्रीकांत। क्या नाम? किदाम्बी श्रीकांत। खेल नर्सरी योजना बच्चों, बिल्कुल नीचे के लेवल से, नर्सरी है ना, बिल्कुल नीचे के लेवल से खेलों को बढ़ावा देने के लिए यह शुरू किया गया बच्चों। किसके द्वारा यह शुरू किया गया था? खेल नर्सरी हरियाणा के द्वारा शुरू किया गया था बच्चों, ठीक है। कौन सा क्रिकेट खिलाड़ी टेस्ट कैरियर में 100 बार नॉट आउट रहने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी? तो वो बना बच्चों जेम्स एंडरसन। टेस्ट क्रिकेट में 100 बार नॉट आउट रहने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बना बच्चों जेम्स एंडरसन। भारत में 20 से 25 दिसंबर 2021 तक का सप्ताह किस रूप में मनाया जाता है? हर बार मनाया जाता है वो सुशासन, गुड गवर्नेंस वीक के तौर पे बच्चों, 20 से 25 तक का, क्योंकि 25 को मनाया जाता है good governance day Atal Bihari Vajpayee ji की इसमें बच्चों जन्मदिन पे, अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिन पे गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है। तो सुशासन सप्ताह भी 20 से 25 तक हर बार ही मनाया जाता है बच्चों, ठीक है। बीबीसी की sports personality of the year 2021, sports personality of the year 2021 BBC ने चुना था किसको? एम्मा रादुकानु को। किसको? एम्मा रादुकानु को बच्चों चुना था, ठीक है। राष्ट्रीय बिलियर्ड्स खिताब 11वीं बार किसने जीता था बच्चों? पंकज आडवाणी ने जीता था। राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी बताओ। वो 24 दिसंबर को मनाया जाता है क्या? जल्दी बताओ। उपभोक्ता अधिकार दिवस जल्दी बताओ बच्चों। राष्ट्रीय हमारा विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। देखो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को, लेकिन जो हमारा राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस है वो बच्चों 24 दिसंबर को मनाया जाता है। सौ प्रतिशत बच्चों, केंद्र सरकार ने 1 अप्रैल 2022 से 100 परसेंट लिटरेसी के लिए किस अभियान को शुरू किया? कौन सा बच्चों? नव भारत साक्षरता अभियान। नव भारत। 2021 के फार्मूला वन चैंपियन बच्चों, ये हैं मैक्स वेरस्टापेन। 2022 के भी कौन है? यही है। 2022 के भी कौन है? मैक्स वेरस्टापेन बच्चों। 2021 के फार्मूला वन चैंपियन भी। संगठन और उसके प्रमुख का कौन सा जोड़ा सही है? WHO के टेड्रोस एडहोनम है, बिल्कुल ठीक है बच्चों। कौन सा नहीं है? डब्ल्यूटीओ की नागोजी ओकोंजो इवेला है, विश्व बैंक के बच्चों डेविड मलपास हैं, लेकिन एडीबी के हैं मसत सुगु असाकावा। तो कौन सा सही नहीं है? मसत सुगु असाकावा वाला सही नहीं है बच्चों, ठीक है। रंग भेद के खिलाफ संघर्ष करने वाले किस देश के डेसमंड टूटू का बच्चों निधन हो गया दिसंबर 2021 में? तो ये दक्षिण अफ्रीका के ही थे। कहां के थे? दक्षिण अफ्रीका के थे बच्चों। विजय हजारे ट्रॉफी पिछले बार किसने जीती थी? तो ये हिमाचल प्रदेश ने पहली बार, पहली बार बच्चों हिमाचल प्रदेश ने। लेकिन इस बार किसने जीती है बच्चों? इस बार सौराष्ट्र ने जीती है। पिछले बार की हिमाचल प्रदेश ने जीती थी, इस बार की सौराष्ट्र ने जीती है बच्चों, ठीक है। 2022 की सौराष्ट्र ने जीती है Vijay Hazare trophy. US junior squash का खिताब किसने जीता बच्चों? यूएस में जूनियर लेवल की जो स्क्वैश चैंपियनशिप हुई उसका खिताब किसने जीता? तो वो जीता था अनाहत सिंह ने। किसने? अनाहत सिंह ने बच्चों। स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में किस राज्य को लगातार चौथी बार पहला स्थान प्राप्त हुआ? जो स्वास्थ्य सुविधाएं बच्चों उपलब्ध कराने के मामले में ये जो सूचकांक है ये उससे जुड़ा हुआ है और इसमें केरल को पहला स्थान मिला। किसको? केरल को पहला स्थान मिला बच्चों, ठीक है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डिप्टी एनएसए, उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बच्चों, तो वो बनाया गया था पिछले साल किसको? विक्रम मिस्री को। किसको? विक्रम मिस्री को बच्चों, ठीक है। ब्रह्मोस, ब्रह्मोस बनाने की एक बच्चों यूनिट, एक कारखाना शुरू किया गया पिछले साल बच्चों, उसका उद्घाटन हुआ और वो किसके द्वारा किया गया? रक्षा मंत्री के द्वारा किया गया और वो लखनऊ में किया गया बच्चों। ब्रह्मोस कहां बनाई जाएगी? लखनऊ में बनाई जाएगी। सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार किसको मिला बच्चों? किसको? अनुकृति उपाध्याय को मिला। किसको? Anukriti Upadhyay. Zircon hypersonic missile system किसका है? रूस का है, मैंने बताया था। हुआसोंग किसका है? उत्तर कोरिया का बच्चों। हाल ही में उत्तर प्रदेश ने किसे हराकर, ये रहने देना, ये ज्यादा पुराना हो गया, इसे छोड़ते हैं हम, है ना, इसे छोड़ देते हैं बच्चों। निम्न में से किस बॉलीवुड अभिनेत्री को जानवरों के अनुकूल जो फैशन है, देखो फैशन के जो कॉस्मेटिक के जो साधन होते हैं ना, उसमें बहुत सारे में जानवरों से जुड़ी हुई चीजें रहती हैं, है ना, उनकी चर्बी वगैरह भी रहती है। तो ये जो है भाई जानवरों को नुकसान नहीं होना चाहिए उसके लिए, तो जो, जो मतलब एक तरह से जानवरों के अधिकारों की बात की बच्चों, तो जानवरों के जो अधिकारों की बात करता है <laughs> वो एक संस्था है पेटा। क्या है? पेटा है बच्चों। तो पेटा ने 2021 का person of the year award किसको दिया था? आलिया भट्ट को दिया था बच्चों। किसको?
आलिया भट्ट को बच्चों, ठीक है। चलो, भारत में यूनेस्को की जो बच्चों, एक तो यूनेस्को कौन सी लिस्ट जारी करता है, जो हमारी बहुत सारी क्या है बच्चों, हमारी बहुत सारी कल्चरल जो बिल्डिंग वगैरह हैं, कुछ हमारी जो नेचुरल जगह हैं उनकी लिस्ट घोषित करता है। एक अमूर्त सांस्कृतिक विरासत, यानी जो दिखाई देने वाली चीज नहीं है, इनटेंजिबल है। क्या है? इनटेंजिबल, जिनका बस विवरण किया जा सकता है। तो पिछले साल शामिल किया गया था चौदहवीं के तौर पे दुर्गा पूजा को। हमारी चौदह इंटेंजिबल साइट्स हैं कहां पर, वहां जो यूनेस्को की अमूर्त विरासत में बच्चों आती हैं, इंटेंजिबल असेट्स में आती हैं। राष्ट्रीय किसान दिवस बच्चों कब? तेईस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। जो चौधरी चरण सिंह थे उनकी याद में बच्चों मनाया जाता है राष्ट्रीय किसान दिवस, ठीक है। चलो बच्चों, यूनिकॉर्न कंपनियों के मामले में, यूनिकॉर्न कंपनी का मतलब क्या है? एक अरब डॉलर, एक अरब डॉलर जिसकी कीमत पहुंच गई है बच्चों मार्केट में, है ना, मार्केट कैप, तो वो यूनिकॉर्न कंपनी होती है। तो अमेरिका और चीन के बाद सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न कंपनी कहां है बच्चों? वो भारत में है, ठीक है, वो भारत में है अमेरिका और चीन के बाद बच्चों। ट्रांसजेंडर्स को क्या दिया था बच्चों? एक परसेंट आरक्षण दिया। कौन से राज्य ने दिया? कर्नाटक ने दिया। और इसी के तहत तीन टीचर लगे वहां पे पहली बार ट्रांसजेंडर, तीन टीचर लगे हैं अभी पहली बार ट्रांसजेंडर बच्चों कर्नाटक में, क्योंकि एक परसेंट आरक्षण दिया गया है उन्हें। कितना? एक परसेंट बच्चों। एक बार वीडियो देख लिए, एक बार पेपर से पहले और देख लेना 1.5 की स्पीड में। पीडीएफ की भी जरूरत नहीं है क्योंकि पीडीएफ में थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा चीजें भी हैं, आप पढ़ोगे तो बेकार नुकसान ही होएगा, ठीक है। इसे ही देख लेना थोड़ी देर बच्चों, है ना। दो की स्पीड से देखोगे तो आधे घंटे में हो जाएगी, है ना। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, ऐसे मैं प्रोवाइड आप कहोगे तो करवा दूंगा, है ना। अभी के लिए इतना ही रखते हैं। आ, शाम को बच्चों रैपिड फायर आपका जो रैपिड रिवीजन चलता है ना, उसमें वही कल मैंने करवाए थे। कौन सी कल मैंने क्या करवाया था बच्चों रैपिड रिवीजन में? दिवस और थीम करवाई थी ना, आज भी होंगी, आज भी कल रिकॉर्डेड क्लास थी, आज भी रिकॉर्डेड है। लेकिन जो आगे के हैं, क्योंकि मई तक ये मैंने पहले भी करवा रखे हैं, मई के बाद के जो हैं दो आ, मतलब दो क्लास में वो और बनेंगे और वो मैं लाइव लेके आऊंगा, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, शाम को मिलते हैं एट फोर्टी फाइव। नमस्कार।